दोस्तों नमस्ते, आज हम आपको महुआ डाबर मजार की लाइव सैर कराने जा रहे हैं, जो बस्ती से टांडा हाईवे के बीच कुसौरा बाजार के आगे शिव चौराहे से पूरब की दिशा में एक रोड गया है। लगभग कुसौरा बाजार से महुआ डाबर मजार की दूरी ढाई से तीन किलोमीटर के बीच में है। आज हम महुआ डाबर और मजार की सैर आपको कराने जा रहे हैं। समय हम कुसौरा और शिव चौराहा के बीच स्थित हैं और अब हमको मज़ार पे जाना है। मज़ार पे जाने का लाइव वीडियो आप देख रहे हैं। आगे मोड़ है, आगे मोड़ है, एक होल्डिंग दिख रहा है, चुनाव प्रचार का लाल रंग का होल्डिंग दिख रहा है। इसी दिशा में रोड के दाहिने साइड में हम मुड़ रहे हैं। यही रास्ता मज़ार पर जाएगा। मज़ार पे बहुत सारे लोग हर दिन आते हैं। आज बृहस्पतिवार का दिन है। बृहस्पतिवार दिन यानी जुमेरात का दिन है। इस दिन मज़ार पे बहुत सारे भीड़ इकट्ठा होती है। लोग अपनी दुआओं को मांगने मज़ार पे जाते हैं। आज हम आपको मज़ार का सैर कराएंगे। यही रास्ता मज़ार की तरफ जाता है, तो इस रास्ते से आप मज़ार पे जा सकते हैं और बाबा के dargah में दुआएं पा सकते हैं। तो ये मज़ार जाने का रास्ता है। आप लाइव वीडियो देख रहे हैं देख रहे हैं। आगे आपको दिखाई दे रहा है कुछ दुकानों का शटर दिखाई दे रहा है और आपको लोग आते और जाते दिखाई दे रहे हैं। दाहिने साइड में कुछ दुकानें हैं, कुछ मकान बने हुए हैं। बाएं साइड पे कुछ मकान और कुछ दुकानें दिखाई दे रही हैं। इधर एक ठेला खड़ा हुआ है, आइसक्रीम का ठेला खड़ा हुआ था। आगे आप देखेंगे यहाँ जो है गन्ने का रस का जो खोइया निकलता है वह फेंका गया है। आगे आप देखेंगे ये रास्ता दो टुकड़े में टूटेगा। एक टुकड़ा आप देखेंगे दाहिने साइड में, एक रास्ता बाएं साइड में जाएगा। जो रास्ता दाहिने साइड में जाएगा वही मज़ार का रास्ता है और जो रास्ता बाएं साइड में जाएगा वह मज़ार का रास्ता नहीं है। आप आगे आप देख रहे हैं एक मंदिर है। मंदिर से सीधा जो रास्ता जाता है, जिस रास्ते पे हम जा रहे हैं, यही रास्ता मज़ार पे जाने का रास्ता है। मज़ार पे जाने के रास्ते को आप देख रहे हैं। मज़ार से पहुंचने से पहले अभी आपको रानीपुर एक छोटा सा मार्केट मिलेगा, जहां का समोसा और चाय बहुत प्रसिद्ध है, जहां पर लोग दूर-दूर से समोसा और चाय खाने और पीने आते हैं। तो आगे आपको रानीपुर मिलेगा। रानीपुर के बाद एक पुल मिलेगा, वह पुल मनवर नदी पर बना हुआ है। मनवर नदी पुल क्रॉस करने के बाद आप महुआ डाबर पहुंचेंगे और महुआ डाबर से एक रास्ता टेढ़ा मेढ़ा रास्ता है जिससे गुजर करके आप मज़ार पर जाएंगे। तो अब हम रानीपुर पहुंचने वाले हैं। आगे आपको ट्रांसफार्मर दिख रहा है, एक सीधा रास्ता गांव की तरफ जाता है। ट्रांसफार्मर वाले रास्ते से हम जाएंगे तो आगे आपको रानीपुर एक छोटा सा मार्केट मिलेगा, जहां का चाय और समोसा बहुत प्रसिद्ध है और बगल में आपको नदी दिखाई देगी। आज जो है बृहस्पतिवार का दिन है, आज जुमेरात का दिन है। आज ज़्यादा से ज़्यादा लोग आते हैं मज़ार पर अपनी दुआएं कबूल कराने। बाबा के मज़ार पर लोग लोगों की भीड़ जमा रहता है। आज के दिन बहुत ही ज़्यादा भीड़ होती है। इस समय हम रानीपुर मार्केट में पहुंच चुके हैं। ये छोटी सी मार्केट है। इस मार्केट में आप देख रहे हैं ये दाहिने साइड पे चाय की दुकान है, आगे एक चाय की दुकान है, समोसे की दुकान है जो कि बहुत ही प्रसिद्ध है। आप रानीपुर का एक छोटा सा मार्केट देख रहे हैं। मार्केट के बाद ये पुल आएगा, मनवा नदी का एक पुल आएगा, उससे पहले का ये रास्ता है। इस रास्ते से अभी हम पुल पे पहुंचने वाले हैं। आगे रानीपुर मनवा नदी पर बना हुआ पुल है जो मज़ार की तरफ जाता है और इस पुल के बाद आपको महुआ डाबर मिलेगा। आप पुल पे पहुंच चुके हैं। यह पुल जो है अभी जल्द ही बना है, दो साल पुराना पुल है, अभी जल्दी बना हुआ पुल है। इस पुल के द्वारा आप मज़ार पे जा सकते हैं। यदि आपको पैदल मज़ार पे जाना है तो यदि बाढ़ नहीं है, नदी का पानी कम है, तो पुल के बाद एक छोटा सा ढलान है, उस ढलान से उतर करके आप जल्दी से मज़ार पे पहुंच जाएंगे। दाहिने साइड पे एक ढलान है, उस ढलान से उतर कर यदि आपको पैदल जाना है तो मज़ार पर आपको कम समय में पहुंच सकते हैं। और इधर से जाएंगे तो आपको दो किलोमीटर, लगभग डेढ़ से दो किलोमीटर जाना पड़ेगा और ढलान से जाएंगे तो एक किलोमीटर के अंदर ही आप मज़ार पे पहुंच जाएंगे। आगे महुआ डाबर है। महुआ डाबर की कहानी यह है, महुआ डाबर एक गांव था। इस गांव के लोगों ने कुछ अंग्रेज़ों को मार दिया था देश आज़ादी के लिए। अठारह सौ सत्तावन में उन्नीस सौ अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में प्रथम आज़ादी के समय में कुछ लोगों ने, कुछ महुआ डाबर के गांव के लोगों ने अंग्रेज़ों को मौत के घाट उतार दिया था, जिसका बदला लेने के लिए अंग्रेज़ों ने इस गांव को चारों तरफ से घेर लिया था और चारों तरफ से घेर करके इस गांव के में आग लगा दी थी, जिसके कारण से इस गांव के ज़्यादा से ज़्यादा लोग जल करके मर गए थे। यही है महुआ डाबर। ये महुआ डाबर बहुत ऊंचाई पे बना हुआ है। जो ये रास्ता है, मोड़ का रास्ता है, उधर ईदगाह पर जाता है, ईदगाह गांव पे जाता है और इधर ये महुआ डाबर यही है। यहाँ जो खेत दिखाई दे रहे हैं, इस खेत में खुदाई हुआ था, कुआं मिला था और बहुत सारे सामान मिले थे। तो महुआ डाबर गांव आपके पीछे गुजर चुका है। यही महुआ डाबर गांव था जहां अंग्रेज़ों ने इस गांव के लोगों को जला दिया था, चारों तरफ से घेर के जला दिया था। तो ये टेढ़ा मेढ़ा रास्ता आपको मज़ार तक ले जाएगा। तो महुआ डाबर की यही कहानी है। आगे आप देखेंगे दो मोड़ आएंगे, एक मोड़ बहादुरपुर जाने का रास्ता है, गोविंदापुर जाने का रास्ता है। बहादुरपुर की तरफ से भी आप महुआ डाबर यानी मज़ार पे आ सकते हैं। तो आगे आपको दो रास्ते मिलेंगे, एक रास्ता मज़ार की तरफ जाएगा, दूसरा रास्ता गोविंदापुर और बहादुरपुर होते हुए अक्सड़ा की तरफ जाएगा। अक्सड़ा, बहादुरपुर और गोविंदापुर होते हुए भी आप मज़ार जा सकते हैं। तो ये रास्ता जो हम घूम रहे हैं दाहिने साइड पे, ये मज़ार का रास्ता है। इसके विपरीत जो रास्ता छोड़ दिए हैं हमने, वह रास्ता गोविंदापुर, बहादुरपुर और अक्सड़ा जाने का रास्ता है। अब हम मज़ार पे पहुंचने वाले हैं। ये मज़ार के अब काफ़ी हम करीब पहुंच चुके हैं। आज 25 मार्च 2021 बृहस्पतिवार, जुमेरात और ट्यूसडे का दिन है। आज के दिन मज़ार पे बहुत भीड़ होती है। इधर आप झंडा देख रहे हैं, यहाँ बच्चों ने क्रिकेट का मैदान, टेम्परोरी मैदान बनाया है क्रिकेट खेलने के लिए। आगे आप ऑटो देख रहे हैं, बहुत से ऑटो, बहुत से मोटरसाइकिल, बहुत से आवागमन के साधन खड़े हुए हैं। लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं। आप देख रहे हैं यहाँ स्कॉर्पियो खड़ी है, बहुत सी गाड़ियाँ खड़ी हैं। लोग इन गाड़ियों पर बैठ करके बाबा का दर्शन करने आते हैं, मज़ार पर दुआएं लेने आते हैं। आप देख रहे हैं काफ़ी भीड़ होती है बृहस्पतिवार के दिन और गुरुवार के दिन और जुमेरात के दिन, और इसे हम अंग्रेजी में ट्यूसडे भी कह सकते हैं। ट्यूसडे के दिन काफ़ी भीड़ होती है। आप देख रहे हैं या आइसक्रीम बिक रही है, बहुत सारी मोटरसाइकिल खड़ी है। ये मज़ार का गेट आप देख रहे हैं। मज़ार के गेट से पहले एक नदी में जाने के लिए सीढ़ी बनी हुई है। इस सीढ़ी से लोग जा कर के नदी में स्नान करते हैं, मनवर नदी में स्नान करते हैं। आप मज़ार के गेट के पहले का दृश्य देख रहे हैं। यहाँ ढेर सारी मोटरसाइकिलें खड़ी हैं, ढेर सारा भीड़ है और बहुत पतला सा रास्ता है और गेट के आगे एक जंजीर लगी हुई है जिसके आगे आप मोटरसाइकिल नहीं ले जा सकते। आप देख रहे हैं ये खेत है, यहाँ बहुत सी फसलें हैं। अब आप देख रहे हैं गेट के आगे का दृश्य, बहुत से लोग पैदल आ रहे हैं, मज़ार से दुआएं लेकर के पैदल आ रहे हैं।
जो आपको ये पानी दिखाई दे रहा है वह मनवर नदी है और आपको अब यहाँ बहुत सारी दुकानें सजी हुई दिखाई दे रही हैं, गुब्बारे की दुकानें दिखाई दे रही हैं और बहुत सारी मिठाइयों की दुकानें यहाँ लगी हुई हैं। खाने पीने की भरपूर मात्रा में यहाँ दुकानें लगी हुई हैं। लोग यहाँ अपना रोज़गार भी पा रहे हैं। यहाँ का इस तरह से यहाँ एक छोटे से मेले का दृश्य होता है। हर बृहस्पतिवार को यहाँ एक छोटा सा मेले की तरह से दृश्य होता है, जहाँ बहुत सारी मिठाइयाँ और बहुत से खिलौने लगे होते हैं। छोटे-छोटे बच्चों के खिलौने होते हैं और बहुत सारी दुकानें सजी होती हैं, बहुत सारे ठेले लगे होते हैं। लोग यहाँ अपना जीविका उपार्जन के लिए, अपना बिजनेस करने के लिए भी आते हैं। इस मज़ार पर आप मज़ार के आगे हम जा रहे हैं। यहाँ आप देख रहे हैं बहुत सी दुकानें लगी हैं और बहुत से पब्लिक आ जा रहे हैं। ये मज़ार देख रहे हैं, ये आप मज़ार देख रहे हैं। ये मज़ार का बगल का दृश्य आप देख रहे हैं। बहुत सारे लोग मजार के अगल-बगल बैठे हुए हैं, बहुत सारी दुकानें हैं। ये मजार के चारों तरफ का दृश्य आप देख रहे हैं। मजार के सामने कुछ दुकानें हैं, आप उस दुकानों को देख रहे हैं। आप देख रहे हैं ये मजार है, मजार के गेट है। मजार के गेट के बगल बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं। इस तरह से आप मजार का यह दृश्य देख रहे हैं। सामने ये बहुत सारी मोटरसाइकिल खड़ी है और मजार के सामने एक और छोटा सा मकान है और ये आप झंडा लहराते हुए देख रहे हैं। आगे जो है मजार के सामने बहुत सारे लोग आराम कर रहे हैं। ये मजार का गेट है। इस मजार के गेट को इसी से मजार के अंदर लोग प्रवेश करते हैं। तो इस तरह से आज आप मजार की सैर कर रहे हैं, महुआ डाबर मजार की सैर कर रहे हैं और मजार के अंदर बैठे हुए बहुत से लोगों का दृश्य आप देख रहे हैं। यह मजार के अंदर का दृश्य है। आप देख रहे हैं बहुत से लोग मजार के अंदर बैठ करके अपने बारी का इंतजार कर रहे हैं। यह मजार का अंदर का दृश्य है। आप लोगों को देख रहे हैं समूह में बैठ करके पेड़ की छाया में समूह में बैठ करके अपने बारी का इंतजार कर रहे हैं। मजार के अंदर ये पेड़ हैं और पेड़ों की छाया में लोग बैठ करके अपने नंबर का इंतजार कर रहे हैं। तो आपने मजार के अंदर का दृश्य देखा, अब आप मजार के बाहर का दृश्य देख रहे हैं। इस तरह से हर बृहस्पतिवार को यहाँ काफ़ी भीड़ रहती है और काफ़ी संख्या में लोग यहाँ बाबा के मज़ार पे दुआएं लेने आते हैं, अपने बीमारी को दूर करने आते हैं। दोस्तों, अब हम आपको मज़ार से महुआ डाबर और महुआ डाबर से रानीपुर और रानीपुर से कुसौरा और शिव चौराहे के बीच का दृश्य आपको दिखाएंगे। अब हम लौट रहे हैं। मज़ार से लौटते लौटते समय का यह दृश्य आप देख रहे हैं। इधर नदी का, मनवर नदी का पानी दिखाई दे रहा है। बहुत ही सुंदर सा नदी दिखाई दे रहा है। इस नदी का दृश्य बहुत ही मनमोहक और मनोरम है। लोग यहाँ सामान खरीद रहे हैं, कोई बच्चों के लिए सामान खरीद रहा है, कोई खाने पीने का सामान खरीद रहा है। यहाँ बहुत सारी दुकानें लगी हुई हैं। तो अब हम लौट रहे हैं। मनवर नदी से लौटते हुए का दृश्य है, मज़ार से लौटते हुए का दृश्य है। लौटते समय आप मज़ार का यह गेट देख रहे हैं। ये मनवर नदी का दृश्य है, बड़ा ही मनोरम है, बहुत ही सुंदर है। यह मनवर नदी का दृश्य है। मार्च महीने, गर्मी महीने का यह दृश्य है, बहुत ही मनोरम है, बहुत ही अच्छा है। मज़ार अब हमारे पीछे छूट चुका है। यह मज़ार का गेट है। लौटते समय मज़ार का गेट या आप देख रहे हैं और इस गेट के बगल में एक सीढ़ी है जो मनवर नदी में जाती है, जहां लोग अपना हाथ पैर धुलते हैं, स्नान करते हैं। तो ये जो है मज़ार छूट चुका है। अब हम मज़ार से रानीपुर महुआ डाबर पहुंचेंगे। ये एक छोटा सा पुल है। पुल के किनारे बहुत सारी मोटरसाइकिल खड़ी हुई हैं। इस तरह से आप ये मनवर नदी देख रहे हैं। तो आप लौटते समय ये जो है मज़ार छूट चुका है। यहाँ बहुत सारी गाड़ियाँ खड़ी हैं, आप गाड़ियों को देख रहे हैं। ये लौटते समय का दृश्य है। यहाँ बहुत सारे बच्चे नया क्रिकेट का मैदान बना करके क्रिकेट भी खेलते हैं। गांव के बच्चे यहाँ क्रिकेट खेलते आप देख रहे हैं। बहुत सारे बच्चे, गर्मी का समय है, इस खेतों में स्टेडियम बना करके क्रिकेट खेलते हैं। तो आगे आप देख रहे हैं ये रास्ता है। इस रास्ते पर बहुत सारी गाड़ियां खड़ी हैं, लोग बैठ रहे हैं और साथ अपने घर जा रहे हैं। अब हम मज़ार से वापस आ रहे हैं। अब हम रानीपुर जाएंगे और कुसौरा जाएंगे, शिव चौराहे पे जाएंगे। आगे आपको महुआ डाबर मिलेगा। अब हम मज़ार से लौट रहे हैं। मज़ार से लौटने का यह दृश्य है। आगे एक मोड़ आएगा, मोड़ से हम पश्चिम की दिशा में घूमेंगे और ये जो है महुआ डाबर पहुंचेंगे। अभी हमने आपको बताया है, महुआ डाबर की कहानी बताया है, महुआ डाबर में क्या हुआ था, इसको हम एक लाइन में फिर से बता रहे हैं। देश की आज़ादी में महुआ डाबर के गांव के लोगों ने कुछ अंग्रेज़ों को मार दिया था।
जिसके बदले में अंग्रेज़ों ने महुआ डाबर के गांव को घेर लिया था। आप महुआ डाबर गांव का यह दृश्य देख रहे हैं और इस गांव को अंग्रेज़ों ने चारों तरफ से घेर करके इस गांव को जला दिया था, खाक कर दिया था। यह गांव महुआ डाबर है, जिस यह काफ़ी ऊंचाई पे बना हुआ है। यहाँ एक बार ऐतिहासिक पुरातत्व विभाग ने खुदाई भी किया था। आगे हमको ये पुल मिलेगा, रानीपुर का पुल मिलेगा, मरवर नदी का पुल मिलेगा और इसमें बहुत सारे बच्चे स्कूल से लौट रहे हैं। ये पुल है, पुल के बाद आपको रानीपुर मिलेगा और रानीपुर के बाद आपको शिव चौराहा मिलेगा और शिव चौराहा के दाहिने साइड में आप बस्ती जाने का रास्ता है और बाएं साइड में कुसौरा जाने का रास्ता है। ये रानीपुर हम दोबारा पहुंच चुके हैं। ये रानीपुर से घूम करके पश्चिम साइड में ये रानीपुर की चाय की दुकानें हैं। रानीपुर का आप यह दृश्य देख रहे हैं। यहाँ का चाय बहुत मशहूर है और समोसा बहुत मशहूर है, इस बात को हम बता चुके हैं। रास्ता इस समय बहुत ख़राब है, आप देख रहे हैं। ये रास्ता बड़ा उकड़ खाबड़ है, दूरी बहुत कम है, लेकिन रास्ता ख़राब होने के कारण से काफ़ी समय लग रहा है जाने के लिए और आने के लिए। तो इस तरह से रानीपुर छूट चुका है, महुआ डाबर छूट चुका है और मजार छूट चुका है। अब हम शिव चौराहे पर पहुंचने वाले हैं। इस तरह से शिव चौराहे पर पहुंचने से पहले का यह दृश्य है। शिव चौराहे से पहुंचने से पहले एक बाएं साइड में सरैया गांव की तरफ एक रास्ता जाता है, उस पे एक मोड़ है, उस मोड़ पे एक मंदिर है। आप मंदिर को देखेंगे, अभी हम आपको मंदिर को दिखाएंगे। इस तरह से रास्ता आप देख रहे हैं, रास्ता बहुत ख़राब है। आज मज़ार पे बहुत सारे लोग आते आ रहे हैं, जा रहे हैं, जिसके कारण से रास्ता बहुत ही भीड़ भाड़ वाला रास्ता है। आज रास्ते में काफ़ी पब्लिक है, काफ़ी भीड़ है, क्योंकि आज मज़ार पे हज़ारों लोग आज के दिन इकट्ठा होते हैं, बृहस्पतिवार के दिन इकट्ठा होते हैं। आप देख रहे हैं बोलेरो खड़ी है, बोलेरो के बगल एक मंदिर था जो छूट चुका है। आगे हम शिव चौराहे पर पहुंचने वाले हैं और शिव चौराहे के बाद हम दाहिने साइड पे मुड़ेंगे तो बस्ती का रास्ता मिलेगा, बाएं साइड पे मुड़ेंगे तो कुसौरा टांडा का रास्ता मिलेगा। यदि आपको कुसौरा टांडा जाना है तो आप बाएं साइड पे मुड़ेंगे, यदि आपको बस्ती जाना है तो आप दाहिने साइड पर मुड़ेंगे और दाहिने साइड पर रोड पे बहुत सारे ऑटो मिलेंगे जिससे आप बस्ती जा सकते हैं और उस ऑटो की सहायता से आप टांडा जा सकते हैं।
और अकबरपुर भी जा सकते हैं। यहाँ हाईवे है, इस हाईवे पर बस भी मिलेंगी। आप देख रहे हैं रास्ता इस समय बहुत ख़राब है, लेकिन लोगों को, लोगों का आवागमन बहुत तेज़ है। इस रोड पर काफ़ी चहल पहल रहती है, आज के दिन काफ़ी भीड़ रहती है। इस तरह से आपने इस पूरे लाइव वीडियो को एंजॉय किया, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।